Hello students and friends, नमस्कार। मैं MM BALDODIA आपसे मुखातिब हो रहा हूं अभिव्यक्ति के माध्यम से। NEET UG 2021 को लेकर लगातार अपडेट्स मैं आपके बीच मेरे चैनल के माध्यम से देता आ रहा हूं। नीट के रिजल्ट का इंतजार हम सबको था, लेकिन NTA ने कल ही एक नोटिफिकेशन रिलीज करके हमारे इंतजार की घड़ियों को और बढ़ा दिया है। जी हाँ, 21 से लेकर 27 ऑफ October तक अब जो सेकंड फेज के registration है, जो फर्स्ट फेज का फॉर्म आपने भरा था एप्लीकेशन फॉर्म, और जो सेकंड फेज के, अ, स्टेटस को आपने अपडेट किया था उसको एक बार रिकरेक्ट करने का, उसको एक बार चेक करने का मौका आपको दिया है। इसकी इंफॉर्मेशन मैंने कल एक लाइव वीडियो के माध्यम से भी दी थी। जैसा स्क्रीन में आप देख पा रहे हैं, मेरे पीछे डिस्प्ले हो रहा है NEET UG 2021 और इसकी काउंसलिंग के schedule को लेकर कुछ जानकारियां मैं आपको दे रहा हूं। आपको शॉर्टेस्ट वीडियो में वो सारी इंफॉर्मेशन मिलेंगी कि काउंसलिंग के लिए आपको क्या करना चाहिए। डेफिनेटली उन स्टूडेंट्स के लिए बहुत यूजफुल है जो अभी एग्जाम के रिजल्ट का वेट कर रहे हैं और पॉजिटिवली वो इस बात को जानते हैं, देखते हैं कि वो किसी न किसी medical college में होंगे, तो सही medical college का चुनाव कैसे किया जाए इसकी बात हम बाद में करेंगे। सीट मैट्रिक्स के साथ कुछ और वीडियोज मैं आपके साथ लेके आऊंगा। जैसे ही रिजल्ट आउट होता है वैसे ही पूरी काउंसलिंग का Process जो है वो आपके साथ डिस्कस किया जाएगा। लेकिन एक बार रिजल्ट आते ही आप काउंसलिंग के लिए कौन से कौन से डॉक्यूमेंट्स अपने अपडेट रखें, क्या-क्या तैयारियां आपको रख लेनी चाहिए, ये सब जो है मैं आपके साथ डिस्कस कर रहा हूं NEET UG Counselling। और ये हम जो 15% कोटा है, all india quota, उसके लिए हम बात कर रहे हैं 15% seats जो हमारे पास होती हैं MBBS और BDS में admissions की। So students, first of all जैसे ही नीट का रिजल्ट आ जाता है तो आपको MCC की वेबसाइट को रेगुलर विजिट करना है। जी हाँ, NTA का काम अब खत्म हो जाता है। NTA का काम सिर्फ था आपका एग्जाम कंडक्ट करवाना और एग्जाम कंडक्ट करवाने के बाद रिजल्ट आउट करवाना। तो रिजल्ट आउट करवाते ही या रिजल्ट आउट करते ही NTA का काम वहां से खत्म हो जाता है। तो स्टूडेंट्स, आपको MCC की जो वेबसाइट है उसको रेगुलर विजिट करना है और यहाँ नोटिफिकेशन आएगा। जैसे ही आपको नोटिफिकेशन मिले तो आपको registration के Process के लिए अपने आप को कंटिन्यू करना है। registration करने के लिए आपको क्या करना है, कुछ रिक्वायरमेंट्स जो डॉक्यूमेंट्स की है वो भी मैं यहाँ आपको बता रहा हूं। तो देखिए, जैसे ही काउंसलिंग की बात हम करते हैं तो सबसे पहले हमने कहा MCC की साइट को आप विजिट करते रहें। 15% जो कोटा है उसकी काउंसलिंग की बात हम यहां कर रहे हैं। registration के लिए फर्स्ट ऑफ ऑल आप ये डिसाइड करें, अपने पर्टिकुलर्स आपको फिल करने हैं, उसके बाद आपको registration करना है। सबसे पहले आप ये डिसाइड करें कि जो सेंट्रल यूनिवर्सिटीज हैं जैसे AIIMS है, BHU है और इसके अलावा JIPMER जैसे इंस्टीट्यूट्स हैं, क्या आप उन सेंट्रल इंस्टीट्यूशंस के लिए काउंसलिंग कर रहे हैं या फिर आप गवर्नमेंट colleges के लिए काउंसलिंग कर रहे हैं या फिर आप डीम्ड यूनिवर्सिटीज के लिए काउंसलिंग कर रहे हैं। इस बात को स्पेसिफिकली पहले से आप ध्यान में रखें। और सो स्टूडेंट्स, आप जिस पर्टिकुलर medical college की कैटेगरी के लिए काउंसलिंग करना चाहते हैं उसको आपको टिक मार्क करना होगा, उसको आपको फिल करना होगा। सेंट्रल यूनिवर्सिटीज, Government colleges and deemed universities, यहाँ थ्री मेन कैटेगरीज हैं जिनके लिए आप काउंसलिंग कर सकते हैं। देखिए, registration के ठीक बाद आप यहाँ क्या करेंगे, जैसे ही registration आपका हो जाता है तो registration का जो Process है उसके लिए जो रिक्वायरमेंट है काउंसलिंग की वो क्या है, candidate must fulfil the minimum eligibility criteria. और इसमें देखिए आपको बताया गया है that is the 50% marks in the 12th board exams with PCB, mandatory subject है, आप ध्यान रखें, फिजिक्स, केमिस्ट्री और बायोलॉजी। admission अगर आप मेडिकल और डेंटल colleges में लेना चाहते हैं तो आपके जो मार्क्स ऑब्टेन्ड हुए हैं, जो NEET UG 2021 का आपका जो रिजल्ट होगा वो स्कोर ही उसका स्टूडेंट्स बेसिस होगा। इसके अलावा different merit list are prepared for different category students. जैसे आप जनरल कैटेगरी से हैं, आप ओबीसी से हैं, आप एससी से हैं, आप एसटी से हैं, ईडब्ल्यूएस जनरल कैटेगरी है, इसके अलावा फिजिकल हैंडीकैप्ड हैं, तो डिफरेंट टाइप ऑफ कैटेगरी जो है उनकी मेरिट लिस्ट स्टूडेंट सेपरेटली बनेगी और उसके बेसिस पर आप जो है वो admission के लिए एलिजिबल होंगे। नेक्स्ट यहाँ सबसे इंपॉर्टेंट बात आती है फीस की। जैसे ही आपने साइट खोला, साइट ओपन किया, अपने पर्टिकुलर्स डालने के बाद आपको जैसे ही registration करने को मिला, registration के बाद आप स्टूडेंट्स यहाँ फीस पे जाएं, वहां जिस पर्टिकुलर कॉलेज के लिए आपने registration किया है उसके लिए एक फी अमाउंट आपसे वो रिक्वायर करेगा। तो यहाँ 10,000 और 5,000 टू कैटेगरीज मैंने बनाई हैं, ये रिफंडेबल हैं, ये आप गवर्नमेंट colleges के लिए ध्यान रखें, रिफंडेबल अमाउंट डिस्कस कर रहे हैं। तो यहाँ स्टूडेंट्स जो मोड ऑफ पेमेंट है वो क्या रह सकता है, क्रेडिट कार्ड, डेबिट कार्ड और नेट बैंकिंग के थ्रू आप पेमेंट कर सकते हैं। इसके बारे में सेपरेटली एक वीडियो में मैं आपसे बात करूंगा जिसमें हम ये देखेंगे कि जो फीस स्ट्रक्चर है वो क्या है, डिफरेंट डिफरेंट colleges का फीस स्ट्रक्चर क्या रहने वाला है। इसके बाद देखिए आपको प्रेफरेंस चॉइस फिलिंग अपनी करनी पड़ेगी, कौन-कौन सी चॉइस आप फिल करना चाहते हैं। तो 1 टू 10 जैसे मान लीजिए आपने colleges फिल किए तो ये आपकी प्रेफरेंस होगी, किस कॉलेज में आप जाना चाहते हैं, क्या आपकी प्रायोरिटी है, वो प्रायोरिटी प्रेफरेंस फिलिंग में होगी। इसके बाद आप जो चॉइस उसमें फिल कर चुके हैं उसको स्टूडेंट्स आपको लॉक करना होगा। देखिए प्रेफरेंस फिल करने और उसको लॉक करने के बीच 2-3 दिन का टाइम बेसिकली आपको दिया जाता है। MCC की वेबसाइट पर आपको इसका अपडेट मिलेगा और ये फर्स्ट राउंड की काउंसलिंग के लिए स्टूडेंट्स आप अपनी चॉइस लॉक कर देंगे जो भी आपने colleges वहां फिल करे हैं, ठीक है। इसके बाद देखिए डिक्लेरेशन ऑफ रिजल्ट होगा। डिक्लेरेशन ऑफ रिजल्ट का सीधा मतलब यहाँ सीट अलॉटमेंट से है। स्टूडेंट सीट आपको कौन सी अलॉट हुई है, उन सीट अलॉटमेंट के बारे में आपको जो है वो बताया जाएगा, वो आपका अल्टीमेटली डिक्लेरेशन ऑफ रिजल्ट होगा। ये सबसे इंपॉर्टेंट ये है document required for the NEET UG counselling. Students counselling के टाइम पे आपको सबसे पहले हाई स्कूल और अपना इंटरमीडिएट स्कूल जो है उसका मार्कशीट होना चाहिए आपके पास। इसके अलावा उसका पासिंग सर्टिफिकेट, आप जानते हैं मार्कशीट अलग होता है, उसके अलावा पासिंग सर्टिफिकेट जो बोर्ड एग्जाम आपने जिस बोर्ड से, पर्टिकुलर बोर्ड से पास किया है उसका आपके पास पासिंग सर्टिफिकेट होना चाहिए। एक आइडेंटिटी प्रूफ, जैसे शुरू से आप आधार कार्ड लेके चल रहे हैं तो आधार कार्ड आपके पास आइडेंटिटी प्रूफ हो। इसके अलावा बर्थ सर्टिफिकेट, ये मैट्रिकुलेशन के सर्टिफिकेट में ही आ जाता है, जो टेंथ की आपकी मार्कशीट है उसमें डेट ऑफ बर्थ आपका मेंशन होता है।
कैटेगरी सर्टिफिकेट अगर आपका स्टूडेंट्स एप्लीकेबल है तो आप ध्यान रखें। इसमें बेसिकली देखिए जो ओबीसी के कैंडिडेट्स हैं उनको बड़ा कंफ्यूजन होता है। आपको सिक्स मंथ्स का जो है वो सर्टिफिकेट यहाँ रिक्वायर्ड होता है। सिक्स मंथ पहले अगर बना हुआ हो तो वो एप्लीकेबल जो आपका कैटेगरी सर्टिफिकेट है वो मान्य होगा, वो माना जाएगा। पासपोर्ट साइज फोटोग्राफ आपको सिक्स अपनी कैरी करनी है अपने साथ। NEET 2021 का एडमिट कार्ड, जी हाँ, जिसमें आपका रोल नंबर मेंशन था, जिसके थ्रू आप एग्जाम देके आए, वो एडमिट कार्ड आपके पास होना चाहिए। और NEET 2021 का जो रैंक कार्ड है, जैसे आपका मैंने अभी कहा रिजल्ट डिक्लेयर हो जाएगा तो जो सीट आपको अलॉट हुई है उस अलॉटमेंट का रैंक कार्ड आपके पास और प्रोविजनल अलॉटमेंट लेटर आपके पास होना चाहिए। तो ये इतनी सारी जो डॉक्यूमेंट्स हैं वो आप पहले से तैयार रखें। आपको पता है कॉलेज आपको मिलने वाला है और जो कॉलेज आपको मिलेगा उस पर्टिकुलर कॉलेज में जब आप काउंसलिंग के लिए जाते हैं तो काउंसलिंग के लिए इन डॉक्यूमेंट्स की रिक्वायरमेंट आपको होगी। तो देखिए मैं समराइज कर रहा हूं, फर्स्ट राउंड की काउंसलिंग का मैंने एक सीक्वेंस आपको बताया। सबसे पहले आपको MCC की साइट पर जाकर रजिस्टर करना है। रजिस्ट्रेशन जब आप करते हैं तो थ्री टाइप ऑफ कैटेगरीज आपके सामने खुलेंगी, जिसमें सबसे पहले आप ये कह सकते हैं सेंट्रल यूनिवर्सिटी, जैसे AIIMS हुआ, JIPMER हुआ, ये जो सेंट्रल इंस्टीट्यूशंस हैं उनके लिए काउंसलिंग आप करना चाहते हैं तो उसको टिक मार्क करें। अदरवाइज आप गवर्नमेंट कॉलेजेस के लिए जाना चाहते हैं, सेकंड कैटेगरी है, उसके लिए टिक मार्क करें, या फिर आप डीम्ड यूनिवर्सिटीज के लिए अगर काउंसलिंग करना चाहते हैं तो उसको टिक मार्क करें। इन तीनों में फीस स्ट्रक्चर डिफरेंट डिफरेंट होता है, तो ये आपको बहुत कीनली स्टूडेंट्स ऑब्जर्व करना चाहिए। उसके ठीक बाद आपको कुछ डॉक्यूमेंट्स मैंने बताए हैं, इन डॉक्यूमेंट्स को आप कैरी करें और काउंसलिंग के टाइम पे जो है वो आप जा सकते हैं। लेकिन ऑनलाइन आप जब करें तो ऑनलाइन जो Process आप करेंगे उसमें आपको क्या करना है, आपने जैसे ही अपना टाइप या मोड ऑफ कॉलेज जो है, डीम्ड यूनिवर्सिटी हो या फिर सेंट्रल यूनिवर्सिटी हो या फिर गवर्नमेंट कॉलेज हो, जैसे ही आपने वो फाइनलाइज किया तो आपके सामने फी का ऑप्शन खुलेगा, आपको फीस पे करनी है। उसके ठीक बाद आपको जो है वो चॉइस, अपनी प्रेफरेंस बतानी है, कौन से कॉलेजेस प्रेफर आप करते हैं वो प्रेफरेंस आपको बतानी है, और प्रेफरेंस के ठीक बाद आपको अपनी चॉइस लॉक करनी है। अल्टीमेटली उसके बाद MCC जो है वो अपनी साइट पे रिजल्ट डिक्लेयर करेगा, मीन सीट अलॉटमेंट डिक्लेयर होगा। तो ये फाइनली स्टूडेंट्स आपको फर्स्ट राउंड की जो 15% कोटे की काउंसलिंग है उसके बारे में मैंने एक ब्रीफ डिटेल दी है। शॉर्ट वीडियो में आप काफी सारी इंफॉर्मेशन यहां से कलेक्ट कर सकते हैं। नेक्स्ट वीडियो जो NEET 2021 के रिगार्डिंग होगा उसमें मैं काउंसलिंग की कंप्लीट डिटेल के बाद मिलूंगा आपसे रिजल्ट के साथ, और उसके बाद हम डिफरेंट टाइप ऑफ कॉलेजेज, उनके सीट मैट्रिक्स और काउंसलिंग में पूरी हेल्प करने की आपकी कोशिश करेंगे, प्रयास करेंगे। Enjoy your life, thank you.